Welcome back to PowerPoint designing master class. आज हम स्पेशली बात करने वाले हैं कॉपीराइट कैसे कर सकते हैं हम पीपीटी के अंदर। कॉपीराइट का मतलब क्या होता है पहले ये समझ लो। कॉपीराइट मीन्स ऑनलाइन बहुत सारे ऐसे रिसोर्सेज होते हैं, यानी कि जैसे कि मैंने कोई पीपीटी बनाई, मैंने उसको कोई ऑनलाइन सोर्स पे अपलोड की, मेरी कोई प्राइवेट website है या तो कोई मेरा ब्लॉग है, वहाँ पे मैंने फ्री ऑफ कॉस्ट वहाँ पे उसको अपलोड कर दिया। बट वहाँ पे दो ऑप्शन होते हैं कि मेरा वहाँ पे कॉपीराइट नेसेसरी है या नहीं है। कॉपीराइट अगर नेसेसरी है उसका मतलब कि मुझे वहाँ पे, यानी कि अगर मेरी कोई पीपीटी यूज़ कर रहा है कोई पर्सनल रीज़न से, ठीक है, तो कोई बात नहीं। बट अगर वो कोई कॉरपोरेट लेवल पे ये जो मेरी पीपीटी है उसको कहीं पे उन्होंने बेचने के लिए, उसको मोनेटाइज करने के लिए अगर रखा है, तो मैं वहाँ पे कुछ उसको कॉपीराइट का क्लेम उसके ऊपर लगा सकता हूँ, यानी कि वो मेरी पीपीटी उसने चुराई है। ऐसे एक होता है ओपन सोर्स, यानी कि मेरा ऐसा कोई डिमांड नहीं है, मेरा कोई ऐसा एट्रीब्यूशन रिक्वायर्ड नहीं है कि आप चाहे आ, मेरा एट्रीब्यूशन लगाओ या ना लगाओ, आप मेरी पीपीटी यूज़ कर सकते हो फ्री ऑफ कॉस्ट। तो यहाँ पे वो हो जाती है हमारी ओपन सोर्स, यानी कि ऐसी बहुत सारी जो रिसोर्सेज है ऑलरेडी, जो ऑलरेडी यहाँ पे अवेलेबल है, यानी कि ऑनलाइन अवेलेबल है। तो ये जो रिसोर्स है उसकी एक परफेक्ट लिंक, यानी कि वहाँ से हम किस तरह से पीपीटी डाउनलोड कर सकते हैं जो ऑलरेडी वेल डिज़ाइन template होते हैं, और वो डाउनलोड करके हम उसको कैसे कस्टमाइज़ करके अपनी एक अच्छी पीपीटी रेडी कर सकते हैं, उसको बोलते हैं हम Copyright mastery. ठीक है, आप भी अगर बहुत इंटरेस्टेड हो, आपको बहुत अच्छा पीपीटी बनाना आता है, डिज़ाइनिंग बहुत अच्छा लगता है, तो आप भी ये काम कर सकते हो। यूट्यूब पे आप आपकी जो पीपीटी बनाते हो, एनिमेशन जो बनाते हो, उसका एक परफेक्ट वीडियो बनाइए। वीडियो बना के आप उसको यूट्यूब पे अपलोड कीजिए और आपकी जो पीपीटी की लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दे दीजिए, जहाँ पे आप आ, कोई भी जो मीन्स वॉच जो करता है, कोई भी आपके वीडियो को जो देखता है, वो वहाँ पे वीडियो देख के आपकी जो पीपीटी वो बाय कर सके, आइदर आपको कुछ कंट्रीब्यूट कर सके। So that's you can also do. और काफ़ी लोग ऐसे करते हैं and they are also earning massive, they are generating massive income from that skill. ठीक है, I will also show you on the in the last कि वो लोग कैसे कमाते हैं by just designing various PPTs. Alright, so let's start. So copyright का ये पहले समझ लेते हैं, ठीक है। तो I am just sharing few links with you, आप uh, वहाँ पे जाके डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हो। अगर आप यहाँ पे ऐसा सर्च करेंगे, ठीक है, readymade PPT slides for free, you will get many thousands of link over here, okay, but I generally prefer this two. यहीं से मुझे जनरली मिल जाता है। ऐसा भी नहीं है कि जो मिला उसको एज इट इज़ आप रखो, थोड़ा कुछ अपना एक फील डालो उसके अंदर, एक टच डालो, तो वो एक इम्पेक्ट क्रिएट करेगा, ठीक है। ये दूसरी स्लाइड है, स्लाइड्स कार्निवल, और ये अदर है, ठीक है, ऑल पीपीटी डॉट कॉम। तो यहाँ पे जनरली आपको डायरेक्टली पीपीटी मिल जाती है, आपको कुछ लॉगिन करने की भी ज़रूरत नहीं है। तो ये उस, ये बहुत अच्छी बात है इसकी। ऑलरेडी स्क्रीनशॉट भेजे हैं उन्होंने, मीन्स यहाँ पे ऑलरेडी उन्होंने अपलोड किए हुए हैं। उसका मतलब ये आपकी फर्स्ट स्लाइड है, ये सेकंड, थर्ड, फोर्थ, इस तरह से जाती है। But the now the question is कि आपको कौन सी लेनी है, आपको आपके हिसाब से कौन सी स्लाइड यहाँ पे चूज़ करनी है, ये वहाँ पे क्वेश्चन है। So as you can see यहाँ पे लिखा होगा ग्लोबल एजुकेशन सॉल्यूशन, यानी कि एजुकेशन के लिए आपको कुछ पीपीटी बनानी है। It can be a good idea. PPT templates, ठीक है, कुछ स्टिल अगेन एजुकेशन के लिए ही है ये सारे मेजोरिटी, because मैंने उसके लिए सर्च किए थे। You can also search other templates from here. मैं दोनों website का थोड़ा गो थ्रू करा देता हूँ आपको। यहाँ पे ऑलरेडी ऑप्शन आ जाएंगे कि आपको किस रीज़न से पीपीटी चाहिए। कोई ट्रैवल एजेंसी है आपकी, ट्रैवल के लिए आपको कुछ करना है, कलरफुल चाहिए आपको, ठीक है। You can just select the topic, okay, जैसे कि वाइल्ड कैंप है, ये है। So they they have lots of beautiful stuff over here which already been uploaded over here, ठीक है। If I am selecting modern one, let's see, wow, right, so they have amazing. यहाँ पे लिखा होगा फ्री फ्री फ्री, ठीक है, तो means you can just directly use them. So बहुत है, लाइक इसके अंदर भी जैसे कि आप वन टू थ्री है, ठीक है। So you can also load more pamphlet over pamphlets over here. See again ये एजुकेशन के लिए है, this really nice, innovative. Hmm mobile e commerce के लिए कुछ अगर आपको प्रेजेंट करना है, लीडरशिप है, मैनेजमेंट, बिजनेस रिगार्डिंग ज़्यादा दिख रही है आपको यहाँ पे, ऐसे सोशल मीडिया मार्केटिंग वगैरह कुछ करना है तो। कंप्यूटर्स के बारे में, रियल एस्टेट, रियल एस्टेट है, फूड, फूड का देखते हैं कैसा आएगा।
Wow, amazing, right? Pizza means कोई किसी को कोई फ्रेंचाइजीज लॉन्च करनी है और उसका उनको प्रेजेंटेशन देना है टाइप के लिए या तो ऐसा कुछ भी है, तो एट दैट टाइम ये बहुत बढ़िया template ऑलरेडी है, कॉफ़ी है। Means you can just get this template customize and you can you know you are ready to fire. <laughs> So अभी के लिए मैं कोई एक चूज़ करता हूँ, नेचर है, नेचर का देखते हैं। So free nature PowerPoint templates, okay. काफ़ी आप देखोगे रिपीट हो रही है, ठीक है, यहाँ से वहाँ, बिकॉज द रीज़न इज़ कि uh, उनका जो कस्टमाइजेशन है वो इस तरह से किया गया है कि आप नेचर में भी यूज़ कर सकते हो प्लस एजुकेशन में भी यूज़ कर सकते हो, दैट्स द रीज़न. फूड में भी आप यूज़ कर सकते हो because it is also again natural thing, right? So you can see the cool PPT over here. Wow, this is also amazing one. <clears throat> All right, uh, let's go and jump into travel one. So मान लो किसी का ट्रैवल का अगर है, ठीक है, अगर कॉमन देखते हैं, अगर इसमें कुछ नज़र में आता है तो। सो ये कलरफुल है, अभी जैसे कि आपने इसको एजुकेशन में भी देखा था और यहाँ पे भी है। The reason why again is the same thing कि टॉपिक उसके सेम होते हैं, तो अगेन वो आप देखो ये नेचर में भी था, यहाँ पे भी है। So it it will be you know कि आपको वो सिमिलर टच दिखेगा वहाँ पे। Okay, I just choose random one, so I just go for pencil leader uh, shadow PowerPoint templates. So I'm just click over here, 48 slides है यहाँ पे। Pencil leader shadow PowerPoint templates include 48 slide, ठीक है। यहाँ पे उसके फीचर्स लिखे हैं कि क्या क्या हो सकता है, क्या क्या करना है। फुली एडिटेबल है, यानी कि आप हर एक चीज़ को एडिट एडिट कर सकते हो। यहाँ पे सारे दिया और यहाँ पे मेन चीज़ है, okay, as you can see here, click here to download this PPT template. तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। As you just click over here, वहाँ पे पूरी आपकी पीपीटी ओपन डाउनलोड हो जाएगी and you can just open that. So I am just download downloading this word and you can see here, यहाँ पे फुल्ली एडिटेबल आइकॉन भी देंगे। अगर आपको कुछ आइकॉन चेंज करना है, that's also you can do from here. So let's download that part. Just clear this drawing.
There we go. All right, my PPT is downloaded. So I'm just opening that one. Okay, as you can see, uh, it's so, uh, it will show here. Okay, once you, uh, download that PPT. All right, let's see कैसी PPT है. And there we go. Wow. Right, let's share you this one. I hope आपको PPT दिख रही है, राइट? सो यहाँ पे आपको लिखना है, सॉरी, uh, <laughs> आपको यहाँ पे क्लिक करना है अनेबल एडिटिंग, <clears throat> ठीक है। So once you will hit this button then only you will able to edit. अगर आप कुछ भी करना चाहोगे तो थोड़ा वो बार बार वो नोटिफिकेशन आता रहेगा। So just click over here, enable editing. Okay, so now it's fully totally editable. Okay, it's here. Okay, uh, let's see first slide show में ये कैसा दिखता है। So free education ppt template से ये सब कुछ आप एडिट कर सकते हो, फोटो से लेके सब कुछ, font. Okay, but this really design in very well manner. Colour combination is perfect. Okay, content पूरा आपको दिया है कि आप ये ये चेंज पूरा कर सकते हो। So this is really beautiful one. Wow. So total ऐसे उन्होंने बोला था 48 स्लाइड्स है, ठीक है। सो आप आपकी इसमें से एक बहुत सारी स्लाइड्स बन सकती है। uh, कुछ मैं यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हो एनिमेशन भी इम्प्लीमेंट किया गया है। प्रोग्रेस कुछ दिखाना है आपको। ओके, डेटा, टेबल, डिटेलिंग कुछ देना है, थैंक यू। सो यहाँ पे ये एडिटेबल शेप है, आप पूरा उसको कॉपी पेस्ट लगा सकते हो कहीं पे भी, ये सारे सिम्बल्स आप उसको यूज़ कर सकते हो। सो एजुकेशन का है तो एज यू कैन सी बहुत सारे सिम्बल्स यहाँ पे आपको मिलेंगे देखने के लिए। So how do you feel about this? Great, right? <laughs> So it's very easy. Okay, अभी क्या करना है तो सिंपली जैसे कि यहाँ पे अगर हमारी इंस्टीट्यूट है, जैसे कि उसका नाम लिखना है मुझे, so I can just do that part. उसको मुझे डिलीट करना है। I just want to edit tagline, learn basic to explore advance.
And there we go. So अगर मेरी कोई website है, ओके, हमारी इंस्टीट्यूट की, बट अभी मैं मुझे अभी नहीं रखना है तो दैट्स फाइन। इसको आप कस्टमाइज़ कर सकते हो कि थोड़ा इसको थ्री डी टच देना है तो लेट्स सी इसको, इसको अगर एडिट करना है अच्छे से तो क्या कर सकते हैं हम। ऑलराइट, सो शेप इफेक्ट में नहीं, हमारा ये फॉन्ट इफेक्ट है, तो आपको शेप फॉर्मेट में जाना पड़ेगा। थोड़ा शेडो देते हैं। एज यू कैन सी अभी कैसा दिख रहा है, ओके, अभी नॉर्मल है, आप देखो पीछे शेडो नहीं दिखेगा जहाँ पे Talent Education zone लिखा है वहाँ पे। बट जैसे ही मैं ये करता हूँ ये थोड़ा आपको वो फील आएगा, ठीक है। ये देखो, ये लाइक अगर बोल्ड फॉन्ट है तब ये बराबर है, बाकी इट्स ओके। अगर मैं थोड़ा इसको ये टच दे देता हूँ, लेट्स सी अगर बोल्ड करते हैं तो यप लुक्स गुड। इसको भी थोड़ा बोल्ड कर देते हैं, नाइस। तो एक थोड़ा मेटालिक टच नज़र आता है। इमेज को अगर आपको चेंज करना है, ठीक है, लास्ट टाइम हमने देखा था, ठीक है, अगर आपको यहाँ से भी कुछ चेंज करना है तो आप कर सकते हो, बट अगेन वो सब इम्पेक्ट बाकी सब स्लाइड्स स्लाइड्स पे हो, हो जाएगा। यहाँ पे ऑलरेडी बहुत सारे लेआउट्स अवेलेबल हो गए, आप जैसे लेआउट के ऊपर क्लिक करेंगे, ठीक है, अगर मुझे ये वाला चाहिए तो ये आ जाएगा। तो ये ऑलरेडी स्लाइड्स के अंदर ही बहुत सारे लेआउट्स आपको मिल जाएंगे जो उन्होंने करके रखे हैं। सो अगर मुझे इसको प्लेन करना है फिर मुझे चेंज करना है तो वो हो सकता है, बिकॉज उन्होंने ये बाय डिफ़ॉल्ट रखा है, तो मुझे यहाँ से चेंज करना पड़ेगा उसको, ठीक है। तो जैसे कि आप देख सकते हो, बाद में आप कहीं से भी वो फोटो लानी है वो करना है तो वो कर सकते हो, because it is not the pic but it is a part of slide. Okay, it, it is a, we can say just uh, another background color uh, to understand that. So आप इसको एडिट नहीं कर सकते हो, बट ये जो इमेज है आप उसको गूगल पे सर्च करके उसको एडिट करके आप यहाँ पे ला सकते हो। बट अगेन uh, ये ऑलरेडी अच्छा ही दिखता है, तो उन्होंने भी जो डिज़ाइन जिन्हें जिसने उसने उसका डिज़ाइन किया होगा उसने भी इसका सोच समझ के रखा होगा, राइट। आप और क्या कर सकते हो उसमें इसको और ब्यूटीफुल बनाने के लिए, that's what I can show you over here. So आप यहाँ से एक शेप ले लो, ठीक है, और I am just dragging that out over here. Now send it back, ठीक है। अभी क्या करो, वैसे तो ये भी अच्छा ही दिखता है बट लेट्स सी. अभी इसको हम क्या करते हैं, थोड़ा ट्रांसपेरेंट बना लेते हैं इसको।
ठीक है, हम्म, और इसको ब्लैक टच दे देते हैं। So that's what you can do. So ये आपका जो टाइटल है वो थोड़ा ब्राइट दिखता है यहाँ पे, ठीक है, वो एक अलग फील आता है यहाँ पे। सो ये आप चीज़ कर सकते हो इसको थोड़ा अच्छा बनाने के लिए। Okay, and same way other चीज़। तो ये बहुत अच्छी चीज़ है, ठीक है। आप यहाँ से जो है वो, अ, सारा कंटेंट एक एक करके यहाँ पे आप चेंज कर सकते हो। नंबर वन, नंबर टू, आपके कुछ पॉइंट एजेंडा है, कुछ ऐड भी करना है तो यही चीज़ आप कॉपी पेस्ट करके नेक्स्ट स्लाइड में फाइव सिक्स सेवन ऐसा करके कर सकते हो। टाइमलाइन है, कुछ आपका कंपनी का प्रोग्रेस है, ये सब कंपनी रिलेटेड है, इसलिए ये सब चीज़ें आ रही है। आप एजुकेशन के लिए अलग से टॉपिक इसमें रीडिज़ाइन कर सकते हो, ठीक है। So they have already lots of pre design things which you can directly copy paste and just use that. And जो सिंबल की बात कर रहा था मैं, सो, जैसे कि ये सारे अलग अलग सिंबल है, जैसे कि अगर मुझे ये सिंबल को कॉपी करना है, ठीक है, तो मैंने इसको कॉपी कर दिया है। अभी मुझे लग रहा है कि कोई स्लाइड है उसमें मुझे इसको यहाँ पे जैसे कि मुझे इसको पेस्ट करना है, तो कंट्रोल वी करके आप इसको रिसाइज कर सकते हो। और इसको भी मैं अगर मुझे इसको डिज़ाइन में टच देना है, let's see, I will show you here. आप तो पहले इसका कलर चेंज कर सकते हो, ठीक है, वाइट करना है, ये कर, ब्लैक करना है, तो I am just putting as a red one because ये इसके साथ मैच हो रहा है, बट वाइट लेके भी चेक कर लेते हैं। डिज़ाइन में जाइए आप, सॉरी आपका डबल क्लिक कर दीजिए, वो ऑटोमेटिकली फॉर्मेट में आपको ले जाएगा। शेप फॉर्मेट में जाना होगा आपको, साइज पे सिलेक्ट कीजिए और यहाँ पे ट्रांसपेरेंसी वो थोड़ी कम कर दीजिए, ठीक है। सो अभी मैं इसको यहाँ पे रख देता हूँ। अब ये फ्रंट पे है, इसको हम बैक जाने देते हैं। So as you can see थोड़ा हम अपने हिसाब से इसको अब ये भी कर सकते हो, वो फोटो के हिसाब से कि आप उसका किस तरह से रखना चाहते हो। इसका रेशियो का अगर आपको अंदाज़ा नहीं आ रहा तो उसका भी एक ऑप्शन है, डायरेक्टली आप रेशियो वाइज डबल उसको वो कर सकते हो, तो स्केल करना पड़ता है साइज एंड पोजीशन, तो वो भी आप यहाँ से डायरेक्टली स्केल हाइट है, स्केल विड्थ है, कितना करना है आपको, अगर रेशियो फिक्स रखना है, ठीक है, तो जितना ये इंक्रीज होगा सामने ऑटोमेटिकली दूसरा इंक्रीज होगा। तो ये भी एक चीज़ है। ये देखो अभी इधर उधर नहीं होगा, वो एक सेट प्रपोजन में होगा, ठीक है। तो जहाँ पे आपको अच्छे से रख लग रहा है वहाँ पे आप रख सकते हो इसको। तो अभी तो मैंने डिलीट कर दिया, ठीक है, बट अगेन वो चेक कर रहा है अभी, वो आपके ऊपर है, आपकी जो क्रिएटिविटी है वो कितनी है, ठीक है, उसके ऊपर वो निर्भर करता है।
अभी आएगा हमारा ये और सिंबल है यहाँ पे, ठीक है। अब ये भी, ये PNG file again, PNG file आपको मैंने पहले भी आ, अगली स्लाइड्स में इसका इंट्रोडक्शन दिया था। तो अगर मुझे यहाँ पे पूरा कस्टमाइज़ करना है, ठीक है, जैसे कि मैं कोई नई स्लाइड ले रहा हूँ, अभी यहाँ पे पूछेंगे आपको कि कौन सी स्लाइड लेनी है, आपको ये प्री डिज़ाइन लेनी है, नई लेनी है, तो I just want maybe some pre design slide, और ये पेंसिल वाला ऑप्शन मैंने यहाँ पे रख दिया, ठीक है। इसको मैं यहाँ से भी ऐसा कर सकता हूँ, बट वो थोड़ा अलग हो जाएगा। और ये एक्चुअली में ग्रुप में है, ठीक है। तो अब इसका अनग्रुप करेंगे तो ये अलग हो जाएगा। फिर आप इंडिविजुअली सबको सिलेक्ट कीजिए और आप इसको लंबा ऐसा कर सकते हो। फिर इसको रोटेशन कर दो आप, थोड़ा फिर से पूरा रिलीजिंग करना पड़ेगा इसका, ठीक है। बट आप नंबर देने के लिए बहुत है इतना, तो आप जैसे कि एक वन लिखना है, ठीक है, ये अभी पूरा उल्टा है तो उसका मतलब इसका ऐसा कर देते हैं। अभी चेक करते हैं, हम्म, तो इस तरह से ले रहा है फॉन्ट, ठीक है। सो ये पूरा उल्टा है, तो आप यहाँ से इसको रोटेट भी कर सकते हो। जो भी फॉन्ट रिलेटेड काम है ना वो सारा आपका आएगा यहाँ पे फॉन्ट पे, ठीक है। तो डिपेंड ऑन that position आप उसको चेंज कर सकते हो। दूसरा ऑप्शन है, मान लो कि ये थोड़ा आपको हार्ड लग रहा है, ओके, इसको चेंज करना, तो क्या करो, इसको आप इरेज कर दो, इंसर्ट में जाइए, इंसर्ट में जाके हमारा ये वाला ऑप्शन है, जैसे कि मैं यहाँ पे लिखता हूँ तेज़, इसको छोटा कर देते हैं और इसको एंगल दे दो आप, डन। तो और यही अच्छा रहता है क्योंकि आप यहाँ से इसको अच्छे से कस्टमाइज़ कर सकते हो। फिर एक बार चेक कर लो उसका जो कॉम्बिनेशन है वो अच्छा दिखता है कि नहीं, तो यस इट्स लुक गुड। फिर इसको कंट्रोल सी कंट्रोल we करके आप इसको कहीं पे भी फिर लगा सकते हो।
And you can again edit. फिर जो आपका सब पॉइंट हो आप यहाँ पे बाद में एक्सटेंड करके लिख सकते हो। राइट, सो ये जस्ट एक एग्जांपल था, वैसे तो बहुत सारे लाइक थाउजेंड्स ऑफ एग्जांपल है। ओके, तो ये सिर्फ मैंने आपको एक स्लाइड का ही बताया, एक website का बताया, वैसे ही ये दूसरी website है। तो यहाँ पे भी बहुत सारे अगेन जैसे कि formal, by colour, inspiration, creative, तो I just go in creative one, creative PowerPoint templates. Okay, यहाँ पे और भी ऑप्शन देंगे आपको। This your presentation title, यानी कि आपको वहाँ पे अपना प्रेजेंटेशन देना है। Let me see if I find any good one. Startup, startup का देखते हैं चलिए। हम्म, beautiful. Okay, I like this one. Let's see. यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देंगे, ठीक है, यानी कि वो बोल रहे हैं कि आपको गूगल स्लाइड में ओपन करना है कि डायरेक्टली पावर पॉइंट में। गूगल स्लाइड में भी आप डायरेक्टली कर सकते हो, जो हम ऑलरेडी मीन्स नेक्स्ट कुछ सेशन में देखने वाले कि वो भी कैसे करते हैं गूगल स्लाइड्स को, बट उसका टॉपिक हम अलग से रखेंगे। एंड uh, साथ में हम uh, जो कैनवा डिज़ाइनिंग है वो भी देखने वाले हैं। तो अभी हम पावर पॉइंट के लिए करते हैं, तो जस्ट उसके ऊपर क्लिक करोगे एंड डाउनलोड आपका स्टार्ट हो जाएगा। Now my already the PPT is already downloaded, ठीक है, मैं इसको ओपन करता हूँ अभी and let's see how does it look, and we are ready to go. I hope आपको पीपीटी दिख रही होगी। सो अगेन मैंने जैसे कि बोला था लास्ट टाइम, आपको यहाँ पे अनेबल एडिटिंग के, के ऊपर क्लिक करना पड़ेगा पहले। तो now the slides is ready to go. Okay, आप यहाँ पे आपके फ़ॉन्ट के हिसाब से एडिट कर सकते हो। सो लेट्स एक्सप्लोर फर्स्ट क्या क्या है इसके अंदर। Yup, look amazing, right? The color combination, the infographs, characters, wow. See, it's look very neat and clean, right? Yes. Now, so यहाँ पे ये भी दिया आपको कुछ आ, ऐसा समझाना है माइंड मैप की तरह।
डेटा आपको शो करना है, उसकी कंपैरिजन शो करना है, उसके लिए कितना अच्छे से उन्होंने सब कुछ परफेक्ट दिया है। आपको जस्ट एडिट करके इसका यूज़ करना है। कलर थोड़ा कॉम्बिनेशन अगर आप चाहें तो इधर एज इट इज़ भी आप सब कुछ यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। सो यहाँ पे उन्होंने लिखा होगा the presentation is the following typographies, ये है उनका टाइटल वगैरह, ठीक है। आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो ये सब चीज़ें, वो भी उन्होंने दिया है। So we need to also really appreciate their effort. तो अगेन बहुत सारी website सॉरी स्लाइड्स उन्होंने रखी है and they have already forty slides. Okay, यहाँ पे दिया होगा, ठीक है। इमोजी आइकॉन दिया है आपको, ये सारे आइकॉन्स दिए हैं, इन्फोग्राफ्स, सब कुछ। आप इसके कलर भी चेंज कर सकते हो जैसे कि मैंने बताया। और ये भी दिया हुआ है already three D illustrators. So see these amazing things, you can just you know search the perfect one for you and uh, you are good to go. So I hope you really like, uh, maybe you just really love this part, right, of uh, you know all these things. अभी आपको लग रहा होगा यार इतने सब चीज़ें क्यों सीखने की <laughs> तो पहले डायरेक्टली ये बता दिया होता तो, बट अगेन जैसे कि मैंने बात की थी, अगर आप डायरेक्टली मैं बता देता तो आप उठा उठा लेते, बट आपको पता होना चाहिए कि मुझे उसको कस्टमाइज़ कैसे करना है, कहाँ करना है, कलर कॉम्बिनेशन कौन सा है, सब कुछ वो आपको पता होना चाहिए। ओके, तब भी जाके आप उसको कस्टमाइज़ कर सकते हो एंड दैट्स वाई वो आपको बेसिक भी सीखना पड़ता है। सो अगेन uh, ऐसे बहुत सारी वेबसाइट्स है, but I generally prefer this two, okay, all P P T dot com and Slides Carnival. So from these two you, you will already get like you know thousands of PPT they have already made. So you can just go like topic wise कि आपको थीम कौन सी रखनी है। अगर मुझे ऑरेंज चाहिए, कुछ एनर्जेटिक टॉपिक है, तो यहाँ पे फिर वो साइकोलॉजी पे जाता है कि आप कौन सा टॉपिक प्रेजेंट करने वाले हो। So as you can see, they have already lots of slides. Okay, so the copyright means is just you can use this one, okay, copy that and you can put your right by customization on that part. Means you can't sell that one anyone, but you can use this one by editing and you can present in your maybe you know school time, uh, in your workshop, or maybe for particular business presentation, but you cannot sell this one. All right, and again it's not good, right, to just uh, copy and sell to anyone. So that's the reason. और यहाँ पे आपको डायरेक्टली टेक्नोलॉजी पे जाना है, तो just open that and you know uh, you can download in uh, Google Slides form as well as in your PPT format.
So I am opening that part, technology नया में ओपन हो रहा है अभी। सो, यहाँ पे और भी बहुत सारे हैं, ठीक है। So I am just selecting this one. I think this one, uh, all PPTs really have creative stuff compared to this one. तो आप यहाँ से ही पीपीटी डायग्राम्स आपको चाहिए स्पेशली, तो वो भी अलग से डाउनलोड कर सकते हो। अभी थोड़ा लोड ले रहा है। So these are the just PPT diagrams, alright. यहाँ पे आपको टॉपिक आपके हिसाब से सेट करने होंगे। सो यहाँ पे टोटली 39 स्लाइड्स है। Okay, you can just randomly check and customize by your way. So I like this really two of test one. Okay, जैसे कि यहाँ पे आपको कस्टमाइजेशन करके हमने चेक किया था। ऑलराइट, ऑलराइट, सो ये आप ट्राई करो, ठीक है। कुछ पीपीटी डाउनलोड करो, उसको कस्टमाइज करो and we will see that how can we put some animation into this, so we can make amazing, you can you like give the motion to font. तो इसकी वजह से वो थोड़ा अच्छा इम्पैक्ट लगेगा जब आप प्रेजेंट करते हो तब स्पेशली। ओके, तो नेक्स्ट टाइम हम देखेंगे। अभी तक हमने फाइल, होम, फंक्शन, होम के सारे फंक्शंस, इंसर्ट के सारे फंक्शंस, डिज़ाइन के सारे फंक्शंस ऑलमोस्ट, अभी ट्रांजिशन, एनिमेशन, स्लाइड शो, ये तीन चीज़ें हमें कवर, कवर करनी है। So with in two four session वो हम कवर कर लेंगे डीप में, और उसके बाद हम फाइव टू सिक्स कस्टम ऐसी अमेजिंग पीपीटी बनाएंगे विथ ऑल अदर ऑप्शंस कि सिंपल वे में आप एक अच्छी डिसेंट पीपीटी कैसे बना सकते हो खुद से। ये तो आपने किसी और के लिए, बट अगर आपको खुद का भी बनाना है तो वो आपको आना चाहिए। सो वो हम लास्ट में लर्न करने वाले हैं, and that is gonna be you know एक नेक्स्ट लेवल होगा वो आपका। और वो जब आप कर पाओगे तो समझ लो कि उतना बेसिक्स मीन्स वो एक एडवांस लेवल भी, भी चल सकता है। फिर वो आपके ऊपर है कि आप उसके अंदर कितना कस्टमाइजेशन, कितना उसको आप मोशन में लाना चाहते हो, तो बहुत बहुत सारी चीज़ें हो, हो सकती है बाद में, ठीक है। I will also give you some YouTube great YouTubers जो इसके ऊपर बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं, ठीक है। And they have you know like उसका जो हैंड हैंडलिंग, जो मास्टरी है उनकी on PPT designing is really great. So I will also suggest some videos जिसको बहुत एडवांस में जाना है उसके लिए। राइट, सो यहाँ तक रखते हैं एंड नेक्स्ट टाइम हम एनिमेशन के बारे में बात करेंगे, ट्रांजिशन के बारे में बात करेंगे। और in the mean time you can just you know download some PPT from these two websites and try to you know just play around कि किस तरह से इसमें हम कस्टमाइजेशन कर सकते हैं।